प्रिविएस दो वीडियो से हमारे कि पार्ट फाइब में हम जो भी क्वाडिनेट्स का यूज होता है complex number में उसको हम यूज करेंगे कि complex number और coordinate का आफस में relation क्या है और complex number को utilize करके हम coordinate के questions को कैसे solve कर सकते हैं इसको हम देखेंगे और coordinate का क्या contribution रहा है उसको हम देखेंगे तो coordinate और complex number का relation इसलिए बन जाता है क्योंकि कोई भी complex number आप x और y के ही form में लिखते हैं और कोई भी coordinate आपका अगर 2D coordinate से अला है जिसमें आप circle पढ़ते हैं पैरा बोला पढ़ते हैं हाइपर बोला पढ़ते हैं state line पढ़ते हैं pair of state line पढ़ते हैं तो उनके जो चीजे हैं वो भी x और y पे कही न कहीं depend करती हैं तो इस वजह से एक relation complex number और बाकी के जो 2D coordinate है उसका बन जाता है निर्दे सांग जामिती जिसको आप हिंदी में बोलते हैं तो x और y के कहीं न कहीं touch होने की वजह से combination होने की वजह से ये एक relation बन जाता है तो उस utilization को उस relations को हम आज देखेंगे आज study करेंगे उन question को study करेंगे और इनके भी question आने के chances काफी broad होते हैं एक question तो आप मानके चल आप मानके तो आप होते हैं आप मानके तो आप होते हैं प्रशन है ये काफी बार आ चुका है डिये का बहुत ही बढ़िया question है question ये है कि cube root of unity को अगर किसी triangle के vertices पे represent किया जाए तो वो क्या बनाएगा कौन सा triangle वो form करेगा तो इसको हम देखते हैं कि cube root को अगर हम triangles के लिए vertices पे लेते हैं यानि कि उनके series पे लेते हैं तो वो कौन से triangle का निर्मान करता है तो अगर हम theoretical portion में हम बात करें theory की बात करें तो एक simple सी चीज़ होती है कि अगर हम किसी भी triangle के vertices के लिए cube roots को यूज़ करते हैं तो वो triangle हमेसा equilateral triangle होता है यानि कि sum बाहुत्रिभूज बनता है इसी चीज़ को हम देखेंगे कि sum बाहुत्रिभूज य यहां पर लिया cube root 1 omega and then omega square लेते हैं तो यहां हम omega देख रहे हैं कि minus 1 plus root 3i by 2 है यानि कि minus half root 3i by 2 तो हम omega के जगह पे coordinates के रूप में लिखें यहां हम 1 के साथ y axis पे 0 है 0 लिख देते हैं omega के लिए हम क्या लिख सकते हैं minus half and then root 3 2 x axis पे minus half और y axis पे root 3 by 2 उसी तरह हम omega square अगर देख रहे हैं तो यहां पे x axis पे minus half और minus root 3y 2 हो रहा है तो अगर हम a b को निकालना है यहां पे तो 1 plus half whole square root 3 minus 0 whole square तो यह हमेंगा 2,1,3,3,3,9 by 4 and then 3 by 4 12 बटे 4 यानि की root 3 हमें दे रहा है यह भी हमारा root 3 आ गया अब हम देखते हैं कि AC क्या आएगा AC भी लगबग वही देगा यह भी 3 by 2 का whole square जाएगा और 3 by 2 जाएगा 9 बटे 4 और यह root sorry 3 by 2 3 by 4 जाएगा तो अंडर root 12 बटे 4 यह भी हमारा root 3 आ जाएगा and अगर हम BC को चेक करते हैं तो BC पे भी अगर आप लेंगे तो यह और यह cancel हो जाएगा 0 का whole square यह और यह add हो जाएगा root 3 का whole square यानि की root 3 दे देगा तो यहां हम देख रहे हैं कि AB बरावर BC बरावर AC है यानि की कौन सा triangle यह form करता है यह equilator triangle को form करता है student यहां मैं एक चीज़ और mention कर दूं कि quadratic जो use होते हैं जो quadratic form में आपके complex number तो उसके लिए पर्टिकुलर ऐसा rule नहीं है कोई particular formulation नहीं है जिसको हम use करते हैं questions हमारे सामने होते हैं questions के लिए और हम अपने Z के लिए X और IY को ले करके हम उन questions को हल करते हैं हाला कि बहुत बड़े अगर हम questions में जाएंगे बहुत बड़ी चीज़ों में जाएंगे तो वहां हमें जरूर मिलेगा कुछ particular tricks होते हैं particular formula होते हैं बट उनको एक particular video में बता लेना वो possible नहीं है तो आज के इस video में मैं उस चीज़ों को हम देखेंगे जहां से छोटे question जो ज़्यादा तर करके आते हैं NDA में उनको हम discuss करेंगे बाकी further detailing जो हमारी होगी वो यहां आपके books में मिल जाती है आपके पढ़ाई में मिल जाती है यहां पे हम करा देते हैं तो आज इस video में हम उन basic questions को देखेंगे आगे के question या आगे के formula को आपको उन class में attend करके उन class में हम चीज़ों को बताते हैं तो इस video में मैं basic चीज़ों को आपको फिलहाल बता दे रहा हूँ जैसे कि यह प्रस्ना चुका है question है कि mod i-z upon i plus z is equal to 1 lies on x-axis lies on y-axis none of these या फिर lies on the negative x-axis या negative y-axis तो यहां पे इस ताइब से जो question होते हैं उनके लिए एक simple सा तरीका है simple सा rule है कि जो z होता है उसको हम x plus i y मानेंगे always take the x plus i y never take the x minus i y क्योंकि x minus i y मूल रूप नहीं होता है मूल रूप इसी complex number का x plus i y होता है तो मूल form में हम लेते हैं तो i minus x plus i y upon i plus x plus i y is equal to 1 अब इसमें हम i one minus y इसको कर सकते हैं यहां पे minus हमने लगा दिया i को common ले लिया तो यह one minus y हो गया यह minus x हो जाएगा plus x square upon 1 plus y whole square upon x square is equal to 1 अब इसको यहां पे भेज़ते हैं दोनों और work करेंगे यह और यह cancel हो जाएगा student यहां हम पा रहा हैं कि y is equal to 0 आया तो y is equal to 0 आया it means complex number is purely real purely real means complex number lies on it lies on the x axis because the y is 0 so it lies on x axis किस सक्ष पे लाई करेगा आपका complex number x सक्ष पे क्योंकि y सुनने है अगर x सुनने होता तो यह y पे लाई करता तो यहां हम देख रहे हैं कि जो छोटे हैं हमारे प्रस्णों जो ज्यादतर आते हैं उनमें हम इसको ऐसे बना लेते हैं बाकी further हमारे यहां जो classes आपको चलेंगे उसकी पूरी details जो भी आती हैं उन चीजों को हर एक चीज़ को यहां बताया जाता है तो further अगर आपको चीजों को जानना है समझना है तो यहां पे आप बिल्कुल admissions ले सकते हैं then after आपके according हम इस examination pattern के according जो भी previous year में questions आये हैं उसके according या जो भी utilization आपके books की needs या other things जो भी possibilities होती हैं उन possibilities के according आपको यहां पर preparation कराया जाता है तो एक बार जरूर विजिट करें यहां पे आ करके और further आपके classes जो भी चलेंगे recently वो आपको information time to time मिलती जाती है आपको वीडियो के मादम से भी मिलती जाती है तो then after अब next हमारा जो वीडियो आएगा वो मैं आपके लिए determinant और matrices से related वीडियो को लाऊंगा तब तक के लिए जैहिंद